Hello, good evening friend, this is Ankita और आज डे थ्री है और आज हम क्लॉक रीजनिंग का थर्ड टाइप पढ़ेंगे जिसमें हम एंगल reflex एंगल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसका बहुत ही बेसिक, इसके रिफ्लेक्स और एंगल और reflex एंगल जो भी क्वेश्चन आते हैं क्लॉक रीजनिंग में, उनको निकालने के आपके पास दो मेथड होते हैं। ज़्यादातर यूट्यूब में आपको रेशो मेथड मिलेगा। रेशो मेथड की जो एक्यूरेसी लेवल है वो, वो कुछ केस में सही रहता है, आप ये नहीं कह सकते कि हर क्वेश्चन उससे निकलता है। तो ज़्यादा बेटर है कि आप ये वाला मेथड यूज़ करें, क्योंकि रेशो मेथड वैसे तो इजी मेथड है। अगर आपकी डिमांड होगी तो मैं उस मेथड से भी आपको क्वेश्चन करवाने की कोशिश करूँगी, लेकिन जो आ, मैंने एनालाइज़ किया है कि रेशो मेथड से बहुत ही कम एक्यूरेसी लेवल रहता है उससे, ठीक है। तो हम आ, जो ट्रिक मेथड आपका यूज़ करेंगे।